नमस्कार, स्वागत है आपका इंडिया न्यूज के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर और मैं हूं आपके साथ गुलिस्ता। सेहत के मामले में जिस चीज पर सबसे कम फोकस होता है वो है ओरल हेल्थ। अमेरिका में 30 साल से ऊपर वाले 50% लोगों को मसूड़ों से संबंधित बीमारियां हैं। एक्सपर्ट कहते हैं मुंह में मौजूद ये खामोश रोग दांत को काफी नुकसान पहुंचाता है। अगर ब्रश या फ्लॉस करने के बाद हफ्ते में एक से दो बार आपकी लार कभी-कभी गुलाबी रंग की हो जाती है तो संभव है कि आपको जिंजीवाइटिस शुरुआती चरण की मसूड़ों की बीमारी है। कई बार लक्षण नहीं भी दिखते हैं। सही वक्त पर इलाज ना हो तो मुश्किलें बढ़ सकती हैं। तो क्या है ये समस्याएं, शुरुआती लक्षण और इन्हें कैसे रोक सकते हैं, जानिए डेंटल एक्सपर्ट से। तो समस्या ये है कि बैक्टीरिया और प्लाक के चलते मसूड़े सूजन लगते हैं। तो पेंसिल्वेनिया यूनिवर्सिटी में पैराओडेंटल बीमारियों के एक्सपर्ट डॉक्टर रॉड्रिगो नीवा कहते हैं कि आमतौर पर जिंजीवाइटिस यानी डेंटल पाप्रिया की समस्या होती है। टेक्सास यूनिवर्सिटी में पीरियोडोंटिक्स विभाग के प्रमुख डॉक्टर डेबोरा फोयल कहते हैं कि ये दांत पर बैक्टीरिया और फ्लॉक की वजह से होता है। बता दें ये बैक्टीरिया मसूड़ों के टिश्यू पर हमला करके उन्हें नष्ट कर सकता है। इससे दांतों को सहारा देने वाली हड्डी टूटती है और दांतों की जड़ें एक्सपोज हो जाती हैं। दांतों के बीच जगह बन जाती है, इससे वो ढीले होने लगते हैं। इलाज ना हो तो डिमेंशिया, डायबिटीज और दिल की बीमारियों का जोखिम होता है। तो दूसरा इसके लक्षण है कि मसूड़ों से खून बहता है, रंग में बदलाव होता है और मुंह से बदबू भी आती है। टफ्ट्स यूनिवर्सिटी में dental expert doctor Natalie Jeong बताती है कि ब्रश या फ्लॉस करने पर मसूड़ों से खून बहता है, मसूड़ों का हिस्सा गुलाबी के बजाय लाल दिखता है, दांतों में कैविटी नहीं होती तो ये बिल्कुल समस्या हो जाती है और मुंह में हमेशा बदबू आती है, स्वाद बिगड़ता रहता है, चबाने में समस्या होती है और दांतों में ढीलापन लगे तो अलर्ट होना जरूरी है। अब इसका उपचार ये है कि रूट्स की गहराई से सफाई करें और कैरेटिव सर्जरी कराएं। डॉक्टर रॉड्रिग्स कहती हैं कि नियमित ब्रशिंग और फ्लॉसिंग से मसूड़ों की बीमारी रोकी जा सकती है। अगर समस्या ही है तो उस फिर साफ सफाई से काम नहीं चलेगा। डेंटिस्ट रूट्स की गहराई से सफाई, एंटीबायोटिक्स और कैरेट सर्जरी से इसका उपचार करते हैं। बता दें कि स्पेशलिस्ट एक खास उपकरण के जरिए मसूड़ों की सूजन ठीक कर सकते हैं। ये मसूड़ों और दांतों के बीच की दूरी को मापता है, बड़े स्पेस गंभीरता बताते हैं और अगर प्लॉक की समस्या बनी हुई है तो डॉक्टर्स की सलाह से माउथ वॉश का उपयोग कर सकते हैं। बहुत ठंडा या बहुत गर्म खाने से हमेशा बचें, ज्यादा शुगर वाली चीजों की समस्या बढ़ाती है। फिलहाल के लिए इतना ही। जुड़े रहिए इंडिया न्यूज के डिजिटल प्लेटफॉर्म के साथ। मुझे दीजिए इजाजत, धन्यवाद।